नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में हुई एलटी कमीशन 2021 की जो परीक्षा 14 नवंबर को हुई थी उसका जो प्रश्न है वो हम डिस्कस कर रहे हैं। इसमें हमने संपूर्ण जो 150 प्रश्न रखे हैं और मैं अपने सभी सब्सक्राइबर्स से, अपने सभी दर्शकों से माफ़ी चाहूँगा कि ये वाला जो वीडियो है मैं बहुत लेट बना रहा हूँ। हालांकि जब पिछले कल मैं किसी कारणवश इस वीडियो को नहीं बना पाया अपना निजी व्यवस्था के चलते थे, और आज मैंने ये प्रयास किया है कि आपके साथ जितने भी 150 प्रश्न रखे गए थे उनको मैं थोड़ा सा आपके साथ डिस्कस करूं। तो चलिए बिना देर किए इस लेक्चर को शुरुआत करते हैं और जल्दी से आपको आंसर बता दिए जाएं। और हमेशा Hindi sahitya warta परिवार ये बेहतर कंटेंट देने के लिए आपको प्रतिबद्ध रहा है और आज भी हमारा यही प्रयास है। अगर आपको लगता है कि कहीं पर मुझसे कोई प्रश्न गलत बताया जा रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर उसको बता सकते हैं ताकि हर एक विद्यार्थी तक सही तरीके से जानकारी उपलब्ध हो सके। सबसे पहला प्रश्न है, सर्वनाम के कितने भेद हैं? तो सिंपल सा प्रश्न था, सर्वनाम छह भेद हैं इसके। कौन सा शब्द संज्ञा है? तो संज्ञा शब्द किसी वस्तु, स्थान, जाति, भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। क्रोध सही आंसर था। जातिवाचक संज्ञा शब्द क्या है? तो ये था आपका डॉक्टर। नेक्स्ट है देखिए, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो वो कहलाता है आपका कानीन। विकल्प नंबर बी सही आंसर था। अगला नेक्स्ट है देखिए, जिनका जन्म उच्च कुल में हुआ हो वो होता है आपका कुलीन। जीने की कला निबंध किस लेखक का है? तो ये है आपका महादेवी वर्मा का। टीवी सीरियल को हिंदी में क्या कहा जाता है? ये हम सब लोग देखते हैं, धारावाहिक। नेक्स्ट है, मेलोड्रामा किसके निकट है? तो ये आपका त्रासदी होना चाहिए। अगर इसका कुछ और उत्तर है तो वो भी आप कहिए। आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका महादेवी वर्मा को। नेक्स्ट देखिए, नाटक नट लोगों की कला का नाम है। तो नाटक जो नट लोगों की कला का नाम ये कहा है भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। शब्द युगम के सही अर्थ भेद का चयन कीजिए। तो जर और जरा दिया गया था यहाँ पर, तो दौलत, थोड़ा या अल्प, ये इसका सही आंसर होगा। शब्द युगम के सही अर्थ, नेक्स्ट भी शब्द युगम से ही रखा था। तो यहाँ पर जो आपका आता है देखिए वो है आपका आचार और आचार्य। आचार का मतलब रीति, व्यवहार या फिर आपका विद्वान। सी इसका सही आंसर था। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर, तक्षक का अनेकार्थी नहीं है, तो यह है शिलान्यास, तो ये इनसे बिल्कुल भिन्न है। अंक का अनेकार्थी नहीं है, तो ये आपका दैनंदिनी, दैनंदिनी मीन्स डायरी, बाकी इसमें अंक के ये अनेकार्थी हैं। चरते हुए खालिस्तान को देखकर हम लोग मंत्रमुग्ध हो गए, तो ये लास्ट बार भी ये प्रश्न पूछा गया था, तो ये तीन तो होना ही नहीं थे। यहाँ पर मृगयूथ या मृगयूथ शब्द जो मृगों के साथ जो यूथ शब्द जोड़ा जाता है, इसलिए मृगयूथ इसका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। अंधों का रंगमंच किसे कहा गया है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, ये कहा जाता है रेडियो नाटक को। अगला प्रश्न है देखिए, भारतीय टेलीविजन को दूरदर्शन का नाम कब दिया गया? तो ये 1975 में दिया गया था, तो विकल्प नंबर डी सही आंसर होगा। पंचम वेद किसे कहा जाता है? तो ये नाट्य वेद को पंचम वेद कहा जाता है। यशपाल का जन्म कहाँ हुआ था? तो यशपाल का जन्म फिरोजपुर पंजाब में हुआ था। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने काशी नागरिक प्रचारिणी पत्रिका का संपादन किन वर्षों में संभाला था? तो बहुत सारे लोग जो है ए और सॉरी जो बी और आपका ये डी है ये बिल्कुल भी नहीं होंगे क्योंकि 1922 में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ए या सी में से एक आंसर हो सकता है, जहां तक मेरी जानकारी के अनुसार है। मुझे ऐसा लग रहा है कि इसका जो सही आंसर होना चाहिए विकल्प नंबर सी या ए में सही होना चाहिए, क्योंकि 22 में इनकी मृत्यु हो चुकी थी चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी की। तो ए और सी इसका सही आंसर होगा मेरे अनुसार। चलिए, अगर आपको इसका उत्तर मालूम है तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। लगभग ए इसका सही आंसर होना चाहिए बीसवें प्रश्न का। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, धोबी के सामने कपड़ों का क्या रखा गया है? गट्ठर। विकल्प नंबर ए सही आंसर होगा। राग का विलोम शब्द क्या है? तो ये है आपका विराग। विकल्प नंबर बी सही आंसर होगा। कर्षण का विलोम ये कहलाता है विकर्षण। नेक्स्ट है देखिए, शिवा शब्द का पर्यायवाची, सॉरी शिवा, शिवा नहीं शिवा, तो ये था आपका अलावा, इसके सिवा। ऐसे अभ्यस्त का पर्यायवाची क्या है? तो ये था आपका आदि। आज का प्रकाशन कब हुआ था? 1920 में हुआ था आज का प्रकाशन। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए यहाँ पर, प्रेमचंद ने हंस का प्रकाशन कब शुरू किया? तो प्रेमचंद ने हंस का प्रकाशन 1930 में किया था। सिंपल से प्रश्न थे वैसे। नागरी प्रचारणी पत्रिका का प्रकाशन काशी से कब प्रारंभ हुआ? ये था अठारह सौ छियानवे। नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए अगला, शिव सिंह सरोज के प्रकाशन का वर्ष क्या है? और जितने भी प्रश्न हैं, मैक्सिमम प्रश्नों को हमने अपनी लाइव क्लासेस में डिस्कस किया था। अगर आप भी भविष्य में Hindi sahitya warta चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं एलटी टेट के लिए, एलटी कमीशन के लिए, पीजीटी हिंदी के लिए या यूजीसी नेट के लिए, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमसे जुड़ सकते हैं। और बहुत जल्द हम अगले आने वाले जो टेट हो या कमीशन हो उसके लिए हमारे बहुत सारे अभी अभी बैचेस चले हैं। और अगर आप फिर से नए सिरे से तैयारियां करना चाहते हैं तो आप भी हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। शिव सिंह सरोज का प्रकाशन वर्ष ये हम सब लोग जानते हैं अठारह सौ तिरासी था। भक्तिकाल की अवधि बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था, देखिए तेरह सौ पचहत्तर विक्रमी संवत से सत्रह सौ विक्रमी संवत तक का। उबटन का तत्सम कौन है? तो तत्सम तद्भव को जानने की ट्रिक भी मैंने अच्छे तरीके से अपने स्टूडेंट्स को बताई थी कि कैसे आप इसको पहचान सकते हैं। तो यहाँ पर उद्वर्तन जो होगा वो आपका तत्सम हो जाएगा। पहाड़ों में प्रेममय संगीत रिपोर्ताज है, तो ये था उपेंद्र नाथ अश्क का। नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए, कालक्रमानुसार जो उचित छांटिए, यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ एक देखना था जो आपका रेखा चित्र है ये 1940 में था, बाकी जो सब उन्नीस सौ बावन के हैं, तो विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ओम जय जगदीश हरे आरती किसने लिखी है? तो ये लिखी थी आपके श्रद्धाराम फिलौरी ने। विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर था। ब्रजभाषा का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है? तो ब्रजभाषा का स्वर्ण युग रीतिकाल को कहा जाता है, क्योंकि रीतिकालीन जो साहित्यिक भाषा रही वो आपकी ब्रजभाषा रही है, जबकि भक्तिकाल में आपका अवधि और ब्रज दोनों समान रूप से रही, इसलिए जो यहाँ पर सही आंसर था वो रीतिकाल होगा। बालमुकुंद गुप्त जी की प्रसिद्ध रचना इनमें से कौन सी है? तो यह था शिव शंभू के चिट्ठे, या इनका निबंध था। नेक्स्ट आता देखिए, नंद और सुंदरी किस नाटक के पात्र हैं? मैंने पहले भी ये बात कही है कि जो आपके मोहन राकेश हैं बहुत ही महत्वपूर्ण आपके नाटककार रहे हैं, इनसे रिलेटेड प्रश्न जरूर पूछा जाता है। तो यहाँ पर जो नंद और सुंदरी है ये लहरों के राजहंस है, आधे अधूरे के महेंद्रनाथ और सावित्री थे, आषाढ़ का एक दिन कालिदास और शकुंतला रहे। ठीक है, तो नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, मलबे का मालिक कहानी के लेखक कौन है? तो ये भी मोहन राकेश की प्रसिद्ध कहानी है। हामिद का अपनी हमीद का अमीना के साथ क्या संबंध था? तो ये था दादी का संबंध। अज्ञेय द्वारा रचित उपन्यास कौन सा है? तो अज्ञेय के द्वारा रचित जो उपन्यास रहा वो रहा अपने अपने अजनबी। बिहारी कौन से काल के कवि हैं? तो देखिए बहुत ही सिंपल से प्रश्न यहाँ पर रखे गए थे, तो रीतिकाल इसका सही आंसर था। निम्न में से निर्मल वर्मा की कहानी कौन सी नहीं थी? तो ये थी आपकी जलती झाड़ी, सुखमय जीवन, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, पूस की रात, प्रेमचंद जी की कहानी रही है। रसखान ने अधिकतर जो अपना काव्य रचा है वो इन्होंने ब्रजभाषा में रचा है। होरी मुंशी प्रेमचंद जी के कौन से पात्र का, कौन से उपन्यास का पात्र है? तो ये था आपके गोदान का प्रमुख पात्र। अंधायुग किसकी रचना है? बहुत ही सिंपल प्रश्न था ये भी, धर्मवीर भारती। ये प्रश्न हमेशा पूछा जाता रहा है। नेक्स्ट प्रश्न आता है, देखिए हिंदी की सर्वाधिक बोली जाने वाली बोली कौन सी है? तो ये हम सब लोग जानते थे, ये थी भोजपुरी। अर्थालंकार के बिना सरस्वती विधवा के समान होती है, और ये हमने डिस्कस किया था अपने एलटी कमीशन वाले बैच के बच्चों के साथ। तो यहाँ पर विविध व्यास इसका सही आंसर हो जाएगा। आपके अवकाश का क्या हुआ? तो प्रश्नवाचक सिंपली आगे देखिए प्रश्नवाचक चिन्ह लगा है। चौराहा में समास, बहुत ही सिंपल था ये भी, द्विगु समास। मगरमच्छ का स्त्रीलिंग क्या होता है? मादा मगरमच्छ। ये प्रश्न भी रिपीट हुआ है, लास्ट टाइम भी इसको कहीं ना कहीं किसी परीक्षा में पूछा था और हमने वहां पर भी इसको डिस्कस किया था। कबीर कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा है? बहुत ही सिंपल, हमेशा कबीर की भाषा से रिलेटेड प्रश्न तो पूछा ही पूछा जाता है, हजारी प्रसाद द्विवेदी। सूची एक को दो से सम्मिलित कीजिए, ऐसे प्रश्न यूजीसी नेट में पूछे जाते हैं। और यहाँ पर इस बार थोड़ा सा स्टैंडर्ड इसलिए बढ़ाया तो नहीं गया था, लेकिन रचनाएं तो बिल्कुल सिंपल थी, लेकिन तरीका अलग से रखा गया था। मृगवती, मृगावती हम सब लोग जानते हैं कि कुतुबन की है, मधुमालती जायसी की है, मधुमालती जो है सॉरी मंजन की है, चंदायन जो है मुल्ला दाऊद की है और अखरावट जो है जायसी की है। इस तरीके से इसका मिलान आपने करना था। तो ए के साथ आपने देखना था कि मृगावती के साथ कुतुबन कहाँ है, तो विकल्प नंबर सी सही आंसर था। चलिए नेक्स्ट है देखिए, सूची एक को दो से सम्मिलित करने के लिए दूसरा प्रश्न भी रखा गया था। यहाँ पर जो जो बोली क्षेत्र हैं उनसे आपको याद रखना था। तो यहाँ पर अवधि, अवधि आपके लखनऊ में बोली जाती है, एक के साथ जहाँ तीन था तो सी इसका सही हो सकता है। आगे देख लेते हैं। और ब्रज जो आपकी रही मथुरा के आसपास बोली जाने वाली ब्रज कहलाई। खड़ी बोली हम सब लोग जानते हैं दिल्ली की है और भोजपुरी आपकी वाराणसी के आसपास की थी। ठीक है, तो इस इसके अनुसार यहाँ पर सी जो है सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, ये प्रश्न भी अक्सर रिपीट होता है टेट की परीक्षा में कि आपके जितने भी जो रस है और स्थायी भाव है इनको मिलाने के लिए, या एक सीधे प्रश्न पूछा जाता था पहले कि रस का स्थायी भाव कौन सा है। यहाँ पर इस बार मिलान के लिए देखिए रौद्र रस का तो क्रोध हो जाएगा, एंड अद्भुत का जो आपका विस्मय हो जाएगा, शांत का निर्वेद और विभत्स का जुगुप्सा। तो विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर है। प्रयोगवाद के प्रवर्तक कौन है? तो प्रयोगवाद के प्रवर्तक रहे आपके अज्ञेय 1943 में। उदंत मार्तंड पत्र कहाँ से निकलता था? तो कलकत्ता से निकलता था। निम्नलिखित में पत्रिका और संपादक युगम में कौन सा सही नहीं है? तो आनंद कादम्बनी प्रेमघन की थी, अवस्थी की नहीं थी। नेक्स्ट देखिए, फोर्ट विलियम कॉलेज स्थापित किया गया था? ये कलकत्ता में किया गया था। नेक्स्ट है, अशोक के फूल नामक निबंध संग्रह के रचनाकार कौन रहे हैं? तो ये रहे आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी, ललित निबंधकार थे ये। साधारणीकरण किसका होता है? आलमनत्व का होता है, ये डॉक्टर नगेंद्र ने माना था। महावीर प्रसाद द्विवेदी के बाद सरस्वती पत्रिका के संपादक देवीदत्त शुक्ल बने थे, विकल्प नंबर ए। संसद से सड़क तक किसकी कविता है? तो संसद से सड़क तक ये धूमिल की कविता है। इस कविता को भी मैं अक्सर बताता रहता हूं कि ये कविता बहुत इंपॉर्टेंट कविता है, इसके बारे में प्रश्न पूछा जाता है। रीतिकाल को श्रृंगार काल नाम किसने दिया? तो ये दिया था आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। रामचंद्र शुक्ल ने इसको रीति काल दिया, डॉक्टर नगेंद्र ने भी। एंड इसके अलावा यहाँ पर जो शुद्ध वर्तनी है, देखिए शुद्ध वर्तनी क्या थी आपकी, विकल्प नंबर सी सही होगा। विकल्प नंबर सी है ज्योत्सना, ज आधा आधा ज यो आधा त स, दोनों लग जाएंगे इसमें आधे। नेक्स्ट है देखिए संस्कृति के चार अध्याय, तो ये रही रामधारी सिंह दिनकर की प्रसिद्ध कृति। अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक क्रोचे, ये थे इटली के रहने वाले। आचार्य दंडी के अनुसार काव्य के गुण कितने हैं? तो ये दस मान है इन्होंने, भामह की उसकी आपके भरत मुनि की तरह ही। आचार्य विश्वनाथ की रचना कौन सी है? तो ये थी साहित्य दर्पण, मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाकार हैं आपके विश्वनाथ। कृष्णा सोबती का संस्मरण रचना कौन सी है? तो ये थी हम हशमत, विकल्प नंबर ए सही आंसर था। सुमेलित नहीं है तो यहाँ पर क्षणदा, क्षणदा जो था ये किसका था? महादेवी वर्मा का, दिनकर की ये कृति नहीं है। तुलसीकृत विनय पत्रिका की भाषा कौन सी है? तो विनय पत्रिका की जो भाषा रही ये रही आपकी ब्रज भाषा, और तुलसी ने दो ही भाषाओं में रचनाएं रची थी, ब्रज और अवधि में ही। छः छः रचनाएं मानी जाती हैं इनकी, और इसको याद रखने की भी सिंपल सी ट्रिक मैंने अपने स्टूडेंट्स को बताई थी और उन लोगों ने I think, उम्मीद करता हूँ कि सबने अच्छे से किया होगा इसको। संत काव्य और सूफी काव्य में असमान तत्व यहाँ पर पूछा गया था, तो निर्गुण उपासना तो नहीं होना था, निर्गुण उपासना के ही तो दो रूप रहे, है ना। यहाँ पर जो सबसे सही आंसर इसका था वो होगा आपका प्रबंध शैली। जो संत कवि रहे देखिए उन्होंने प्रबंधात्मक कृतियाँ नहीं लिखी, उन्होंने फुटकल दोहे वगैरह इसी तरीके की बानियाँ वगैरह ही लिखी हैं। लेकिन जो आपका सूफी काव्य रहा है यहाँ पर आपको प्रबंधात्मकता दिखती है, और महाकाव्य सबसे बड़ा जो है आपको वहीं पर दिखता है, सो पहला प्रामाणिक माना जाता है। देखिए प्रतीकात्मक जो काव्य रहा सूफी काव्य धारा में, तो यहाँ पर विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। हिंदी साहित्य के इतिहास के सर्वप्रथम लेखक, आंख बंद करके इसका उत्तर आप सब लोग देंगे, गारसदतासी। हिंदी संत काव्य में हंस का प्रतीकार्थक यह है आत्मा। नेक्स्ट देखिए ढूंढानी बोली जयपुरी को कहा जाता है, आपका पूर्वी राजस्थान हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए एक चिथड़ा सुख किसका उपन्यास है? एक चिथड़ा सुख निर्मल वर्मा का प्रसिद्ध उपन्यास है। धूमकेतु एक श्रुति किसका उपन्यास है? तो ये रहा आपका नरेश मेहता का। अगला प्रश्न है ठेठ हिंदी का ठाठ किस विधा की रचना है? तो ये भी आपकी उपन्यास विधा की ही रचना है। कामायनी का पात्र मनुपुत्र कुमार किसका पुत्र है? तो यहाँ पर जो कामायनी का जो पात्र मनुपुत्र है, मनु आपका मन का प्रतीक है तो मन का भी होना चाहिए और हृदय का भी होना चाहिए। अगर इस तरीके से देखा जाए तो हृदय का प्रतीक होगा। श्रद्धा जो आपकी किसकी है? हृदय की प्रतीक है। तो मनु और श्रद्धा के पुत्र जो था इनका ही था ना, मनु जो है मन का प्रतीक है, एंड जो आपकी श्रद्धा रही वो किसकी प्रतीक थी? हृदय की प्रतीक थी। तो इसके अनुसार ए या बी में से सही आंसर दोनों हो सकते हैं। यहाँ पर ज़्यादातर बी आप करेंगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा।
नेक्स्ट देखिए, छायावाद नाम किसने दिया है? छायावाद नाम दिया था आपके मुकुटधर पांडे ने। विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, लक्षणा शब्द शक्ति में किसकी प्रधानता होती है? तो ये आपका लक्ष्यार्थ हो जाएगा, विकल्प नंबर सी। वामन ने काव्य की आत्मा किसे माना है? तो हम सब लोग जानते हैं कि वामन ने रीति संप्रदाय को, मतलब रीति को माना है कि ये आत्मा है इसकी। मम्मट ने कितने काव्य प्रयोजन बताए हैं? तो ये इसके छह प्रयोजन बताते हैं मम्मट के अनुसार। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष कुछ इस तरीके से जो आते हैं उनको आप देखिए। यश यश, यश की प्राप्ति के लिए कौन सा रस नहीं है? तो यहाँ पर जो व्यंग्य रस है वो नहीं है। प्रत्येक बार भिन्न अर्थ लिए शब्द की आवृत्ति वाला अलंकार ये आपका क्या हो जाएगा? यमक हो जाएगा। नेक्स्ट है, ब्रजभाषा में लिखा गया आधुनिक काल का काव्य कौन सा है? तो आधुनिक काल में ब्रजभाषा में यह था उद्धव शतक, जो आपके द्विवेदी युगीन ब्रजभाषा के प्रमुख कवि रहे हैं जगन्नाथ दास रत्नाकर, उनकी प्रसिद्ध कृति है। नेक्स्ट देखिए, रामचरितमानस के किस कांड में तुलसीदास ने कलयुग का वर्णन किया है? यह प्रश्न भी अक्सर मैंने बताया हुआ है। यहाँ पर उत्तरकांड इसका सही आंसर हो जाएगा। एटी एट्थ जो क्वेश्चन है देखिए, दादूदयाल की वाणी का मुख्य रूप क्या है? तो ये था आपका दोहा, विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर होगा। यहाँ पर आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास देखेंगे, पृष्ठ संख्या 87, वहां पर इन्होंने ये बात कही है कि दादू की जो वाणी है अधिकतर कबीर की साखी से मिलते जुलते दोहों में रची गई है। तो विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर होगा। कबीर शब्द किस भाषा का है? तो ये सब लोग जानते थे हम कि अरबी का शब्द है, विकल्प नंबर ए सही होगा। और कबीर का अर्थ भी कई बार पूछा जाता है कि क्या अर्थ होता है इसका, महान होता है। भक्ति की भक्ति काल की संत मत धारा का आरंभ किस से माना जाता है? ये नाथ संप्रदाय से माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, कवि प्रिया किसकी रचना है? तो कवि प्रिया रही आपकी केशवदास की रीति निरूपक रचना। कवि प्रिया और रसिक प्रिया इनकी दो प्रसिद्ध रचना रही हैं। दोहा के विषम छंद, विषम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो देखिए विषम होता है आपका एक और तीन, तो दोहे में पहले और तीसरे में लगती है आपकी तेरह तेरह मात्राएं, तेरह और ग्यारह से बनता है दोहा, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर कितनी हो जाएगी आपकी तेरह मात्राएं हो जाएगी, विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा। और बहुतों ने इसको जल्दी जल्दी में ग्यारह कर दिया है। दोहा और रोला के संयोग से बनने वाला छंद हम सब लोग जानते हैं, उसको कहते हैं कुंडलियां छंद। छंद पढ़ते समय ये भी सारी चीजें हमने डिस्कस की थी। आने वाले विराम को कहते हैं हम यति, है ना। नेक्स्ट है देखिए, रस सिद्धांत का आदि प्रवर्तक भरत मुनि रहे। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था। जैन साहित्य की कृति श्रावकाचार में क्या है? तो श्रावक धर्म का वर्णन 250 छंदों में किया गया है इसमें देवसेन के द्वारा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, कलकत्ता में सरोज का प्रकाशन, कलकत्ता से सरोज का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ? तो ये हुआ था 1928 में, विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने लिखा है। हिंदी साहित्य के इतिहास की उस रचना का नाम बताइए जिसके रचनाकार मिश्र बंधु हैं। तो ये थी आपकी मिश्र बंधु विनोद, विकल्प नंबर ए सही आंसर था इसका। पूर्वी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है? अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, हम सब लोग जानते हैं तीनों हैं। ब्रज जो है पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है। नवरत्न शब्द में कौन सा समास है? तो द्विगु समास है, नवरत्न, नौ रत्नों की बात कर रहा है। किस में विसर्ग संधि है? अतः प्लस एव, अतएव। बाकी आपके नरेंद्र में गुण संधि थी, सज्जन में आपकी व्यंजन संधि और सदैव में आपकी जो वृद्धि संधि, स्वर संधि जिसको हम कहते हैं। यहाँ पर दो मात्राएं लगी बीच में, तो सिंपल आप इसको समझ जाएं कि ये क्या है, वृद्धि संधि है। गुण संधि कौन सी है? गुण संधि मतलब जहां पर एक ही मात्रा आपको बीच में दिखे, महा प्लस ईश्वर महेश्वर। गिरीश में दीर्घ संधि हो जाएगी, भोजन औषधि, भोजन औषधि में आपका वृद्धि संधि हो जाएगी, महाऔषधि में भी वृद्धि संधि हो जाएगा। तो यहाँ पर गुण संधि जो बचा आपका विकल्प नंबर बी, महाजमा ईश्वर महेश्वर। स्वर संधि कितने प्रकार की होती है? तो स्वर संधि जो होती है आपकी, ये होती है आपकी पांच प्रकार की, है ना, दीर्घ आपका वृद्धि, गुण, अयादि, यण, ये चार। अगर तीन होता तो तीन गलत था, तीन संधि के, सिंपल संधि अगर पूछा होता तो संधि के तीन ही भेद हैं, स्वर, व्यंजन और विसर्ग, ये तीन। उपाध्यक्ष का सही उपसर्ग उपसर्ग विन्यास क्या होगा? यहाँ पर उप प्लस अधि प्लस अक्ष, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। ग्रीकवासियों ने भारत के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त किया है? तो यह था आपका इंडिया, विकल्प नंबर डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए यहाँ पर हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना प्रयाग 1910, हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग 1910, पहला नंबर इसका सही था। बौद्ध धर्म के उपदेशों की भाषा पाली भाषा, बौद्ध भिक्षुओं को पालने वाली भी तो कहा जाता था इसको। ध्वनियों के भेद कितने हैं? तो ये बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था, स्वर और व्यंजन दो ही तो भेद हैं। हिंदी का संबंध एशिया, तो ये प्रश्न गलत होना चाहिए, भारोपीय था, यहाँ पर सिर्फ यूरोपीय लिखा गया है, तो विकल्प नंबर कोई भी अगर आप ए और बी कर सकते थे। यूरेशिया भूखंड आता है जिसमें यूरोप और एशिया के जो भूखंड है उसके अंतर्गत हमारी जो आती है भारोपीय परिवार, तो इस वाले प्रश्न का उत्तर आई थिंक सबको सही मिलना चाहिए। मखमली जूते मारना आशय क्या है? तो ये था मधुर बातों से लज्जित करना, मीठी बातों से किसी को लज्जित करना। बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाएं कैसी कथाएं कहलाती हैं? तो ये थी आपकी जातक कथाएं। अगला प्रश्न है, जो परिश्रम करेगा वह सफल होगा, ये बहुत ही सिंपल था, संकेतवाचक, मतलब संकेत दे दिया कि परिश्रम करोगे तभी सफल होगे। वाक्यों का वर्गीकरण कितने आधारों पर किया गया है? तो दो ही आधार होते हैं वाक्य के, एक तो आपका अर्थ के आधार पर, दूसरा रूप या रचना के आधार पर आपके वाक्य के भेद बताए जाते हैं। नेक्स्ट है, शताब्दी में कौन सा समास है? तो ये रहा आपका द्विगु समास, विकल्प नंबर बी सही आंसर है। अप्रत्याशित का सही उपसर्ग अ, विकल्प नंबर बी सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर स्वागत शब्द में उपसर्ग कौन सा है? तो स्वागत शब्द में उपसर्ग यहाँ पर पूछा गया है, देखिए तो इसमें जो आपका उपसर्ग हो जाएगा ये हो जाएगा सु, विकल्प नंबर इसमें क्या है आपका ये ए सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना, अध्यक्ष शब्द में उपसर्ग क्या है? तो ये था आपका अधि, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर है। एक सौ उन्नीसवां जो प्रश्न है देखिए, विशेषण से भाववाचक बनने वाला शब्द कौन सा है? तो यहाँ पर जो आपका सही जो शब्द है देखिए भाववाचक, ये है आपका शिष्टता, विकल्प नंबर बी। एक सौ बीसवां जो आखिरी प्रश्न है आपका ग्रामर और लिटरेचर वाले पोर्शन में, तो इसका जो सही आंसर होगा वर्षा शब्द का उचित बहुवचन, तो ये था आपका वर्षा ही रहेगा, विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा।
चलिए तो अब देखते हैं हम, इससे पहले हमने देखा अपना पूरा लिटरेचर और जो हिंदी वाला पोर्शन था। ये जो प्रश्न है ये सी सीरीज़ का पेपर है। देखिए यहाँ पर, क्योंकि मेरे पास जो आपका बी सीरीज़ का नहीं था जो ये वाला पोर्शन, इसलिए सी सीरीज़ के जो पेपर था उससे हम ये क्वेश्चन देखेंगे। निम्न में से कौन सा बंदरगाह शहर सिंधु घाटी सभ्यता में था? तो इसका जो सही आंसर था देखिए विकल्प नंबर सी लोथल। अगला प्रश्न है, भारत का नेपोलियन, भारतीय नेपोलियन निम्न में से कौन था? तो सही आंसर होगा आपका समुद्रगुप्त, विकल्प नंबर बी। बुडापेस्ट किस देश की राजधानी थी? ये था आपका हंगरी, ये इसका सही आंसर था। चाणक्य को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो जो चाणक्य थे आपके, ये विष्णुगुप्त के नाम से इसको जाना जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य की घोषणा की गई थी? एक सौ पच्चीसवें का देखिए विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, लाहौर अधिवेशन। अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पर है देखिए छब्बीसवां, बक्सर का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो बक्सर का जो युद्ध हुआ था देखिए ये हुआ था विकल्प नंबर सी सत्रह सौ चौंसठ में। मनसबदारी प्रणाली किसने प्रारंभ की थी? ये क्या था आपके अकबर ने, विकल्प नंबर बी सही आंसर होगा। 6 अगस्त 1945 को पहला एटम बम गिराया गया था। तो यहाँ पर एक सौ अट्ठाईसवें का जो सही आंसर होगा देखिए ये हिरोशिमा पर पहले गिराया गया था, बाद में नागासाकी पर। पृथ्वीराज चौहान को किसने पराजित किया था? तो पृथ्वीराज चौहान को जो पराजित किया था देखिए इसका होगा मोहम्मद गौरी, विकल्प नंबर सी एक सौ उनतीसवें का। एक सौ तीसवां प्रश्न है देखिए, रघुपति राघव राजा राम गीत की रचना किसने की थी? तो ये की थी महात्मा गांधी ने, विकल्प नंबर बी। सिरमौर का बालासुंदरी मंदिर कहाँ पर स्थित है? यह आपका पौंटा साहिब में, विकल्प नंबर बी, सॉरी सिरमौर का जो बालासुंदरी मंदिर ये आपका त्रिलोकपुर, एक सौ इकतीसवें का सी आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, सार्क की स्थापना कब हुई थी? तो सार्क की स्थापना हुई थी आपके विकल्प नंबर सी उन्नीस सौ पचासी में। आनंद मठ के लेखक कौन था? आनंद मठ का लेखक रहा आपका बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा। किस भारतीय राजा ने सिकंदर का विरोध किया? तो ये थे आपके पोरस, सी सही आंसर है। जोजिला दर्रा पास किसके बीच में है? एक सौ पैंतीसवें का देखिए यहाँ पर होगा कश्मीर घाटी और लद्दाख। ए कुल महाद्वीप कितने हैं? तो ये है आपका देखिए एक सौ छत्तीसवें का विकल्प नंबर सी बहुत सही उत्तर इसका हो जाएगा। चढ़ते सूरज का देश बहुत हम सब लोग जानते हैं, क्या मतलब सिंपल से प्रश्न थे, एचपीजी के भी उतना ज़्यादा मुश्किल नहीं रखा गया था। तो यहाँ पर आपका जापान। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन कब वापस लिया गया? तो ये है आपका विकल्प नंबर ए 12 फरवरी 1922। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 का प्रस्ताव कांग्रेस ने कहाँ पारित किया? तो एक सौ उनतालीसवें का जो सही उत्तर हो जाएगा देखिए ये हो जाएगा विकल्प नंबर सी वर्धा में। नेक्स्ट है देखिए, पर्ल हार्बर किस देश का नौसैनिक अड्डा है? इसका जो सही आंसर है यह होगा आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, एक सौ चालीसवें का। कुफरी निम्न में से किसके नज़दीक है? तो यह आपके शिमला के नज़दीक है। नेक्स्ट है, चोलंग चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? यहाँ पर है कांगड़ा, विकल्प नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। झांझर किस जिले का प्रसिद्ध नृत्य है? तो झांझर जहाँ आपका ये रहा चंबा का प्रसिद्ध नृत्य, एक सौ तैंतालीसवें का हो जाएगा विकल्प नंबर ए। 144 है देखिए इसका जो सही आंसर क्या होगा, हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में नलवाड़ी मेला किस महीने में लगता है? तो नलवाड़ी लगता है आपका मार्च में, नलवाड़।
विश्व में सबसे पुराने लोकतंत्र के नाम से प्रसिद्ध मलाना नामक स्थान किस जिले में है? तो यह है आपका कुल्लू, विकल्प नंबर बी सही होगा। इंदिरा पॉइंट स्थित है। एक सौ छियालीसवें का देखिए ये होगा विकल्प नंबर डी, अंडमान निकोबार। एक सौ सैंतालीसवां प्रश्न है, भारत का बिस्मार्क कौन था? तो ये थे आपके विकल्प नंबर सी, देखिए सरदार पटेल। जब भारत आज़ाद हुआ तब इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? एक सौ अड़तालीसवें का उत्तर हो जाएगा क्लीमेंट एटली। अगला है त्रिपिटक किस का पवित्र ग्रंथ है? तो ये रहा आपका बौद्धों का पवित्र ग्रंथ। आज का आखिरी प्रश्न है, हर्षवर्धन के शासनकाल में कौन सा चीनी यात्री भारत में आया था? तो ये था आपका ह्वेनसांग, विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ये थे पूरे 150 प्रश्न। अगर इन 150 प्रश्नों में मुझसे कहीं पर कोई भी गलती हो गई हो तो आप वो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए। एंड अगर प्रयास अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक अगर नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए ऐसा कंटेंट मिलता रहता है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।